Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी वर्कबुक्स के सॉल्यूशन, जिसमें हम देख रहे थे गणित, विज्ञान और इंग्लिश की वर्कबुक के सॉल्यूशन। इंग्लिश की वर्कबुक के सॉल्यूशन में हमने worksheet 33 तक कंप्लीट सॉल्यूशन देख लिया है। अगर आपने किसी कारणवश किसी भी वीडियो को मिस कर दिया है तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर हम कंटिन्यू देखेंगे worksheet 34 से, जिसमें हम समझेंगे प्रेजेंट टेंस मिक्स फॉर्म में। हमने प्रेजेंट टेंस के काफ़ी पार्ट्स पिछले worksheets में समझे हैं। अगर आपने रीड आउट नहीं किया, मैंने काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश की, उसके बाद में I hope कि आपके कभी प्रेजेंट टेंस से रिलेट कोई भी सेंटेंस गलत नहीं होगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे मिक्स फॉर्म्स और पहचानेंगे किस सेंटेंस में कौन सी वर्ब की क्या फॉर्म आएगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, complete this sentence by filling the blanks with correct form of the verb given in the brackets. आपको कंप्लीट करना है सेंटेंस को दिए गए वर्ब की फॉर्म को करेक्ट करके। देखिए, my friend usually blank to travel by bus, यहाँ क्या आएगा? देखिए प्रीफर दे रखा है, अब यूजुअली है तो ये प्रेजेंट सिंपल टेंस की बात हो रही है यहाँ पर, तो प्रीफर का प्रीफर ही रहेगा यहाँ पर, तो आपको सिंपली यहाँ पर प्रीफर ही लिख देना है। ठीक है, तो ये ही आपको एज इट इज़ यहाँ पर लिखना है, my friend usually prefer to travel by bus. Second question है, सेकेंड सेंटेंस है, the labour never blank late at work place. यहाँ पर दे रखा है कम, तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्रेजेंट सिंपल टेंस का सेंटेंस है, ये भी नेवर आया हुआ है, तो यहाँ हो जाएगा come. The labour never come late at work place, जो लेबर है वो कभी भी लेट नहीं आती है वर्क प्लेस पर, उनके कार्य स्थल पर। ठीक है, nowadays the climate is blank hotter and hotter, इन दिनों जो क्लाइमेट है काफ़ी गर्म होता जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए रहा है, रही है, रहे है, जब भी आता है तो प्रेजेंट कंटिन्यूस की बात होती है। तो यहाँ पर गेट का हो जाएगा, देखिए क्लाइमेट है सिंगुलर फॉर्म, तो यहाँ इज गेटिंग हो जाएगा, गेट में आईएनजी लगा देंगे, आईएनजी लगाने पर टी जो है वो डबल हो जाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा nowadays the climate is getting hater hotter and hotter, sorry hater नहीं है यहाँ पर, हॉटर एंड हॉटर, गर्म से गर्म होता जा रहा है इन दिनों जो क्लाइमेट है, वातावरण है वो। नेक्स्ट फोर्थ सेंटेंस देखेंगे जिसमें है I blank only two worksheet so far, यहाँ पर सॉल्व दे रखा है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट की बात हो रही है, तो यहाँ पर हो जाएगा I have solve only two worksheet so far, मैंने अभी तक दो worksheet को जो है सॉल्व किया है। देखिए किया है, किए है, किए है, या चुका है, चुकी है, चुकी है, इसमें आता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा सॉल्व का हैव सॉल्व, क्योंकि आई वी यू के साथ में हमेशा हैव का यूज़ करते हैं और प्लूरल के साथ में भी हैव का यूज़ करते हैं, तो यहाँ हो जाएगा आई के साथ हैव और सॉल्व में डी लग जाएगा क्योंकि ई ऑलरेडी है, तो यहाँ पर I have solve only two worksheet so far इस तरह से हो जाएगा।
नेक्स्ट देखेंगे fifth sentence, the participant blank already blank his name to take part in the audition. यहाँ पर गिव दे रखा है, तो पार्टिसिपेट जो है, जो पार्टिसिपेट है उसने ऑलरेडी अपना जो नाम है वो ऑडिशन के पार्ट में दे दिया है या दे चुका है वह। तो यहाँ पर हो जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज, जिसमें हो जाएगा the participate has already given, participant has already given his name to take part in audition. ठीक है, तो प्रेजेंट परफेक्ट में सिंगुलर के साथ में आ जाएगा हैज और ऑलरेडी के साथ में आ जाएगा गिवन, गिव का गिवन थर्ड फॉर्म आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है the fight so flight so the flight to Switzerland blank off at seven A M every week. Take दे रखा है यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर प्रेजेंट सिंपल हो जाएगा टेक्स। जो फ्लाइट है स्विट्जरलैंड की वो हम एवरी वीक प्रत्येक सप्ताह कितने बजे आती है, सेवन ए एम पे टेक ऑफ होती है। तो यहाँ पर देखिए फ्लाइट सिंगुलर प्रेजेंट करता है व, व, जो है आपका सब्जेक्ट, तो यहाँ पर हो जाएगा टेक्स, ई एस लग जाएगा। ठीक है, तो takes off, the flight to Switzerland takes off at seven A M every week. ठीक है, सेवन सेंटेंस है we blank algebraic formula since Monday. तो यहाँ हो जाएगा हम सीख रहे हैं मंडे से क्या, एल्जेब्रिक फॉर्मूला। ठीक है, तो यहाँ पर रहे हैं के लिए आप सिंपली लगा दीजिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस को। ठीक है, क्योंकि सिंस मंडे लगा हुआ है, इससे मतलब बात पहले से चली आ रही है, तो प्रेजेंट कंटिन्यूस नहीं होगा, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस होगा। तो यहाँ वी के साथ में हैव लग जाएगा, बिन आ जाएगा, देन लर्न में I N G लग जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा we have been learning algebraic formula since Monday. Next है the principal blank a meeting at this time so you please wait. Take का हो जाएगा इज टेकिंग, क्योंकि देखिए इस टाइम जो है वो प्रिंसिपल क्या ले रही है, मीटिंग ले रही है, इस टाइम की बात हो रही है, एट दिस टाइम। इससे पता चल रहा है कि प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस की ही बात होगी और सेंटेंस होगा। तो प्रिंसिपल के साथ में सिंगुलर फॉर्म में इज आ जाएगा और टेक में I N G लग जाएगा ई हट करके, तो यहाँ हो जाएगा the principal is taking a minute at meeting at this time so you please wait. तो आप वेट करें, इस टाइम जो प्रिंसिपल है वो मीटिंग ले रही हैं या ले रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एक्स्ट्रा लर्निंग के लिए आपको दे रखा है, देखिए कुछ स्ट्रक्चर फॉर्म्स जो कि हमने पहले भी देखे हैं, तो ये आपको हेल्प करेंगे टेंसेस को समझने के लिए। तो प्रेजेंट सिंपल का स्ट्रक्चर होता है subject plus base form, verb की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लग जाता है या नहीं लगता है, प्लस ऑब्जेक्ट या एडवर्ब आते हैं, जो अदर वर्ड्स आते हैं वो आ जाते हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में होता है structure subject plus is am are और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G form लग जाता है, ऑब्जेक्ट आ जाता है, अदर वर्ड्स आ जाते हैं, एडवर्ब वगैरह एक्सेट्रा। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में होता है structure subject plus has have, अगर आई वी यू और प्लूरल फॉर्म है तो हैव लगेगा, ही शी इट के साथ में हैज़ लगेगा और सिंगुलर फॉर्म के साथ में भी हैज़ लगेगा। देन आ जाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट या एडवर्ब या other words etcetera. Present perfect continuous tense का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस हैज़ हैव है, उसमें बीन लगा देते हैं, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लग जाता है, कंटिन्यूस है तो आईएनजी लग जाएगा, प्लस ऑब्जेक्ट या एडवर्ब या अदर वर्ड्स एक्सेट्रा। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर है चार फॉर्म में, present simple tense, present continuous tense, present perfect tense और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की। तो आई होप ये आपको वर्कशीट अच्छे से समझ आई होगी, स्ट्रक्चर अच्छे से लर्न कर लेना आप, ताकि आपको आने वाली एग्जाम्स में काफ़ी हेल्प मिल सके। तो उम्मीद है ये आपको वर्कशीट अच्छे से समझ आई होगी, और अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। तो इसी तरह आगे की वर्कशीट्स के सॉल्यूशन भी हम जल्द ही देखेंगे, तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।